हेलो दोस्तो देखने में थोड़ा चॉकलेट जैसा लग रहा है ना पर ये चॉकलेट से कई गुना हल्दी और टेस्टी है ये प्रोटीन और फाइबर से भरपूर है दिन में बस एक पीस भी खालो तो पूरे दिन एनरजेटिक फिल करोगे बारिश के मौसम में होने वाली सर शुरू करते हैं तो सबसे पहले यहां पर एक कप भूनी चना दाल ली है जिसे हिंदी में दलिया और इंग्लिश में रोस्टेट चना दाल भी कहते हैं हैल्थ के लिए फाइदेमंद होती है इसमें फाइबर और प्रोटीन भरपूर मात्रा में होते हैं ये डाइजेस्टि यहां पर हमारी दाल का फाइन पाउडर तयार है अब इसे हम रखेंगे साइड में जब तक हम एक छोटी सी तयारी कर लेंगे उसके लिए बगोनी को हम गैस पर चड़ा देंगे और उसमें डालेंगे एक कप पानी साथ ही पानी में डालेंगे एक कप गुड तो यहां पर आपको गुड का कलर थोड़ा गहरा नजर आ रहा होगा क्योंकि ये देसी गुड है आपको जो भी गुड मिलता है आप उसे यूज कर सकते हैं तो गुड की तासिर होती है गर्म और ये हमारी सेहत के लिए काफी फायदे मंद है चीनी के मुकाबले तो पानी में आप गुड क आ चुका है यहां गैस की फ्लेम को हम करेंगे बन और एक पैन को गैस पर चड़ा लेंगे और उसमें डालेंगे तीन चोटे चम्मस घी तो यहां हम हैल्दी बना रहे हैं और वो टेस्टी भी होना चाहिए घी हमारा जैसे ही मेल्ट होता है तो इसमें हम भुनी चनादाल के पाउडर को डाल देते हैं और अब गैस की फ्लेम को लो रखते हुए इसे लगातार चलाते हुए भुन लेते हैं ध्यान रखे कि यह तली से लगकर जलने ना पाए तो बदलते मोसम में होने वाली समस्या से भी यह बचाता है वेट लोज भी करता है हड्डियों को मजबू करता है कमरदर्द और तनाव को भी दूर करता है तो हलका सा कलर चेंज हो गया है और यह घी में बहुत ही अच्छी तरीके से भुन चुकी है तो अब इसमें हम गुड के सिरप को चानते हुए एड़ कर देंगे और इस समय सिरफ थोड़ा सा ही गुड का सिरप एड़ करा है और इसे अच्छी से मिक्स कर देंगे इसे यहां हमें बहुत ही अच्छी से मिक्स करना है इसमें कोई भी लंस नहीं होने चाहिए जब तक कि इसका क्रीमी टेक्श्चर ना आ जाए तो यहां पहले डाला गया गुड का सिरप चना डालने अच्छी से सोग कर लिया है तो हम गुड के सिरप को भी छानते हुए फिर से एट कर देते हैं, तो छानने से यहाँ गुड के सिरप में जो भी गंदगी होती है वो निकल जाती है, तो अब इसे हम लगतार मिक्स करते हुए लो फ्लेम पर ही पका लेते हैं, जब तक कि ये शुगर सिरप चना दाल पूरी तरीक शोक नहीं कर लेती और यह अच्छे से गाड़ी नहीं हो जाती है और इसे हम लो फ्लेम पर ही पकाएंगे, लो फ्लेम पर पकाने से इसका टेस्ट बहुत ही जबरजस्त है तो गुड और चनी का कॉम्बिनेशन बहुत ही जबरजस्त है इसका यूज हमारे पूरवच करते तो यहां यह डो के फॉर्म में आ चुका है अब इसमें हम टेस्ट के लिए डालेंगे कुटी हुई इलाइची और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे तो आप देख सकते हैं कि इसने यहां पर पैन को एकदम छोड़ दिया है और यह अच्छी तरीके से पक चुकी है तो इ अकसर थकान महसूस होती है न उनके लिए तो यह एक लड़ू दिन भर के लिए एनरजी बुस्टर का काम करेगा तो आपका यह मीठे का मीठा हो जाएगा और हैल्दी का हैल्दी भी तो यहां मैंने देसी गुड का यूज करा है इसलिए देखने में यह एकदम चॉकलेट जैसा लग रहा है लेकिन यह उससे कई गुना हैल्दी और टेस्टी है प्रोटीन और फाइबर से भर पूर यह लड़ू की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो करें इस वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर मिलते हैं किसी और वीडियो में ऐसी यूसफुल रेसिपी के साथ जब तक के लिए बाबाए